Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Richa Sharma. नया दिन नए डेली सीए सेशन के साथ we all are here together. तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को 29th ऑफ May 2024 के डेली सीए के साथ। शुरुआत किसे करेंगे? तिथि देखने से। बिल्कुल सही है। सो विक्रमी संवत 2081, शक संवत 1946 चल रहा है और उसमें अभी पंचांग के हिसाब से ज्येष्ठ महीना है, बहुत गर्म महीना होता है। राजस्थान के कुछ डिस्ट्रिक्ट में जो टेम्परेचर है 50 डिग्री सेल्सियस को पार कर चुका है। अभी तक इतना टेम्परेचर अचीव कभी नहीं हुआ था, क्रॉस नहीं हुआ था। And I am the living evidence of it. AC में भी पसीने आ रहे हैं। सो, uh, कृष्ण पक्ष की षष्ठी है आज, राइट। चलिए, कल जो सेशन लिया गया था उसमें जाते जाते Question of the Day पूछा था और सेशन के दौरान कुछ क्वेश्चन पूछे थे, तो पहले उनका आंसर डिस्कस करेंगे और फिर आज वाले सीए की तरफ मूव करेंगे। सो, कल का क्वेश्चन था, which country was appointed to host 11th World Water Forum in 2027। 10th World Water Forum Indonesia Bali के अंदर हुआ, जो दुनिया का सबसे बड़ा वाटर को लेकर के एक फोरम डिस्कशन होता है। अगला जो डिस्कशन होगा वो 2027 में होगा, because every 3 years World Water Forum मिलता है। और अब कहाँ मिलेगा 2027 में पूछा गया था, आंसर इज सऊदी अरेबिया। ओके, चलिए सेशन के दौरान कल आई थिंक दो क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछे थे। Randomly I have picked the answer of Urvashi Tandon, जो अभी तक आई थिंक होली खेल रही हैं। So, uh, mango showers I had asked you, mango showers जो प्री मानसून शावर्स होते हैं, राइट, तो वो कहाँ, uh, एक्सपीरियंस किए जाते हैं? एंड द आंसर इज कर्नाटका और केरला साइड में मैंगो शावर्स एक्सपीरियंस होते हैं। सो लोकल विंड्स हैं जो प्री मानसून शावर्स अलग-अलग जगह लेकर के आती हैं इंडिया में, और, uh, मैंगो शावर्स कर्नाटका केरला में देखे जाते हैं। Then I had asked you किया के बारे में, किया कार नहीं, केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है, बिकॉज हमने देखा था कल इसको एक, अ, रैंकिंग के अंदर सिल्वर रैंकिंग मिली थी। सो ये बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर है, ठीक है। चलिए आज की शुरुआत करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट डेज के साथ में और फिर एक एक करके बाकी सेक्शन की न्यूज़ लेंगे। सो, आज ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई को ऑब्जर्व किया जाता है International Day of United Nations Peacekeepers, जो शांति बनाए रखने का काम करते हैं यूनाइटेड नेशन के पीस कीपर्स, अलग-अलग देशों में डिप्लॉय किए जाते हैं, उनका दिन है आज twenty ninth of May, International Day of UN Peacekeepers. क्यों इस दिन मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन 1948 में यूएनटीएसओ एग्जिस्टेंस में आई थी। What is this UNTSO? United Nations Truce Supervision Organisation, और इसको मिडिल ईस्ट में शांति बनाए रखने के लिए डिप्लॉय किया गया था। अब अलग-अलग कंट्रीज के अंदर भेजा जाता है यूएन पीस कीपिंग फोर्स को, ठीक है। इस बार की थीम क्या है? Fit for the future, building better together. So शांति बनाए रखना अच्छी बात है ना। क्यों? अ, अभी न्यूज़ जब हम पढ़ते हैं ना कि, अ, जो कैंप्स वगैरह होते हैं उनमें भी अभी तक फायरिंग हो रही है, मासूम मासूम बच्चे मारे जा रहे हैं, वॉर्स का शिकार बन रहे हैं, तो वहाँ एक्चुअली समझ में आता है कि peace keeping on the world level is very important. So theme याद रखिएगा, fit for the future. Fit for the future यानी peace keeping is fit for the future, building better together, ये इसकी थीम है।
ऑलराइट, चलो सो अब हम नेशनल सेक्शन ऑफ न्यूज़ को कवर करते हैं और सबसे पहली खबर कहाँ से आ रही है? GAIL से। GAIL क्या है? वो नींद वाली GAIL नहीं कि हमको GAIL आ रही है, हम सो रहे हैं। This is this is Gas Authority of India Limited, जिसको पहले कहा जाता था उसी को GAIL कहा जाता है। GAIL ने हन-, अ, 10 मेगावाट ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट मध्य प्रदेश के अंदर इनॉग्रेट किया है और GAIL कंपनी का ये पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट है एमपी के अंदर जो इसने शुरू किया है। ठीक है, so GAIL India Limited commissions its first green hydrogen plant. Green hydrogen क्या होती है एक बार पहले विस्तार से समझा चुकी हूँ, आज फिर बताऊंगी, पर उससे पहले न्यूज समझेंगे। So first green hydrogen plant GAIL का कहाँ आया है? मध्य प्रदेश के विजयपुर के अंदर, एमपी, राइट। एंड, uh, इस प्लांट को लाने का, uh, जो एक बैकड्रॉप है वो है कि हमारा जो नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन है उसके तहत ये प्लांट और ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेगा। एंड, uh, इस प्लांट की खासियत क्या है? ये 4.3 टन्स पर डे हाइड्रोजन को, अ, प्रोड्यूस करेगा 10 मेगावाट पीईएम यानी proton exchange membrane electrolyser units के थ्रू, जिससे कि, अ, वाटर से हाइड्रोजन को अलग किया जाता है। तो आप समझो पहले बात, व्हाट इज ग्रीन हाइड्रोजन। देखो हाइड्रोजन नॉर्मल, हाइड्रोजन बहुत अवेलेबल है, अ, नेचुरली, लेकिन वो आइसोलेटेड फॉर्म में नहीं होता, कॉम्बिनेशन में मिलता है अधिकतर, वाटर के साथ, मतलब ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करके वाटर मॉलिक्यूल फॉर्म में मिलता है। सो इस वाटर से हाइड्रोजन को अलग करने के लिए इलेक्ट्रोलिसिस करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? इलेक्ट्रोलिसिस करना पड़ता है। इस इलेक्ट्रोलिसिस के लिए जरूरत पड़ती है इलेक्ट्रिसिटी की। ठीक है, बिजली नहीं होगी तो ये इलेक्ट्रोलिसिस नहीं हो सकता और इसमें से इस हाइड्रोजन को अलग करके नहीं निकाला जा सकता। जब आप इस इलेक्ट्रिसिटी को रिन्यूएबल सोर्सेस से प्रोड्यूस करते हो, आपने सोलर से, विंड से, इनसे प्रोड्यूस की ये इलेक्ट्रिसिटी, फिर उससे इलेक्ट्रोलिसिस करवा के हाइड्रोजन अलग की, तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है, इससे जो हाइड्रोजन प्रोड्यूस होती है उसको ग्रीन हाइड्रोजन कहा जाता है। आई बात समझ में? अभी तक अधिकतर ये जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा रही है कोल से प्रोड्यूस की जा रही है। ओके, तो वो ग्रीन हाइड्रोजन में नहीं आता। इसलिए अब इंडिया धीरे-धीरे कोशिश कर रहा है कि हम हमारा ग्रीन हाइड्रोजन का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको रेडी करें। महंगा पड़ता है इस तरह से हाइड्रोजन बनाना, इसलिए अभी तक हम नहीं बना रहे थे, काफ़ी सारे जगहों पे नहीं बनाई जाती है, लेकिन धीरे-धीरे क्योंकि ये नेचर फ्रेंडली है, इको फ्रेंडली है, इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं इसका इंफ्रा डेवलप करना। ओके, सो उसी के लिए हमारा नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन है। और वो मिशन क्या है? वो मिशन के लिए गवर्नमेंट ने करीब 19,000 करोड़ अप्रॉक्सीमेटली की राशि रखी कि हमें ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के लिए वर्क करना है, जिसके तहत हम चाह रहे हैं हमारी green hydrogen production capacity at least 5 MMT हो जानी चाहिए हर साल।
5 million metric tons green hydrogen हम देश के अंदर हर साल बनाने लग जाएं और उसी के साथ साथ जो रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है हमारी 125 गीगावाट हो जाए, बिकॉज रिन्यूएबल एनर्जी बनाएंगे तभी तो उसको यूज करेंगे इलेक्ट्रोलिसिस में, है ना। ग्रीन एनर्जी, ग्रीन, अ, एनर्जी नहीं है हमारे पास, रिन्यूएबल एनर्जी नहीं है हमारे पास, तो उससे हम ग्रीन हाइड्रोजन बना ही नहीं पाएंगे। तो सबसे पहले हमें रिन्यूएबल एनर्जी चाहिए, तो हमने टारगेट लिया 125 गीगावाट हम 2030 तक अचीव कर सके। रिन्यूएबल एनर्जी ज़्यादा बनेगी तो उसको आप ज़्यादा लगा पाओगे ग्रीन हाइड्रोजन बनाने में, और उसका टारगेट हमने 5 M M T per annum का रखा है, ठीक है। और उसी के साथ साथ करीब 8 लाख करोड़ का टोटल इन्वेस्टमेंट इस सेक्टर के अंदर हम लेकर के आए, 6 लाख जॉब्स हम क्रिएट करें। ये सारा जो प्लान है इसको नी-, नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन कहा जाता है। इससे होगा क्या, हमारे जो फॉसिल फ्यूल इंपोर्ट्स होते हैं अभी एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, उनके अंदर करीब 1 लाख करोड़ की गिरावट आएगी और 50 मीट्रिक टन्स ऑफ, uh, जो हम ग्रीन हाउस गैसेस इमिट करते हैं उसमें गिरावट आएगी। सो नेचर के लिए अच्छा है, हमारे इंपोर्ट्स कट डाउन होंगे, हम सेल्फ सफिशिएंट बनेंगे। All this is the plan under green, uh, hydrogen national green hydrogen mission. Clear हो गया? कौन सी है नोडल मिनिस्ट्री इस मिशन के ऊपर वर्क करने वाली, इसके काम सारे देखने वाली? Ministry of new and renewable energy. So इसी, इसी मिशन के तहत national green hydrogen plant setup किया है GAIL ने मध्य प्रदेश के अंदर। क्लियर है? ये जो भी अभी मैंने आपको बताया ये इस पोस्टर फॉर्म में भी आप देख सकते हो। अब हमने क्योंकि GAIL की बात की है तो थोड़ा सा GAIL के बारे में देख लेते हैं। इसकी शुरुआत की गई थी अगस्त 1984 में gas authority of India limited के तौर पे, और फिर अब इसको GAIL के नाम से जाना जाता है। 2013 में इसको महारत्न स्टेटस मिल चुका है, मिनी रत्न, नवरत्न, महारत्न, महारत्न स्टेटस मिल चुका है। और अभी इसके सीएमडी कौन है? संदीप गुप्ता जी, संदीप गुप्ता। ओके, क्लियर है यहाँ तक? अब जो अगली खबर आ रही है वो भी इसी फील्ड से रिलेटेड है, और ये आर्मी और एक कंपनी के बीच एमओयू साइन हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग या समझौता ज्ञापन जिसे हम बोलते हैं, जिसके तहत वो जो कंपनी है वो आर्मी को ग्रीन ट्रांसपोर्ट सॉल्यूशंस प्रोवाइड करेगी। और अभी ट्रायल बेसिस पे एक ग्रीन फ्यूल सेल बस उन्होंने दी है दिल्ली एनसीआर में चलाने के लिए। अगर सब कुछ ठीक रहता है तो further the association will enhance. और कौन सी कंपनी की मैं बात कर रही हूँ? इंडियन ऑयल की। तो इंडियन आर्मी और इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने एक एमओयू साइन किया है। किस चीज से रिलेटेड? आर्मी को ग्रीन फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी देने से रिलेटेड। ठीक है, Indian army partners with IOCL for green and sustainable transport solution, जिसके तहत एक डेमोन्स्ट्रेशन ट्रायल के लिए hydrogen fuel cell bus technology, अ, की एक बस दी गई है दिल्ली एनसीआर में यूज करने के लिए। साथ ही साथ एमओयू साइन हुआ है फर्दर कोलैबोरेशन के लिए इन दिस एरिया। किसकी प्रेजेंस में? आर्मी चीफ जनरल मनोज पांडे, जिनको कल हमने पढ़ा था कि एक महीने का एक्सटेंशन मिल गया है, राइट। और इंडियन ऑयल चेयरमैन कौन है? श्रीकांत माधव वैद्य जी। इन दोनों की प्रेजेंस के अंदर ये एमओयू साइन हुआ। न्यूज समझ में आ गई? इंडियन आर्मी और Indian oil corporation limited MOU में आए हैं ग्रीन फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड।
नाउ, uh, हाइड्रोजन फ्यूल या ग्रीन फ्यूल है ना। So hydrogen fuel cell technology से हाइड्रोजन गैस जो होती है उसको हम, उसको यूज करके हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं एक, uh, इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस से। सो ये ग्रीन फ्यूल ही हुआ। केमिकल, uh, जो भी ग्रीन हाउस एमिशंस होते हैं, धुआँ होता है, कार्बन, अ, डाइऑक्साइड मोनोऑक्साइड जो प्रोड्यूस होती है वो सब ये नहीं करेगी। Water vapour is the only by product जिससे जीरो एमिशंस होते हैं। अकेला जो अगर आप, अ, हाइड्रोजन यूज करते हो एज अ फ्यूल तो बाय प्रोडक्ट सिर्फ क्या प्रोड्यूस होता है? वाटर वेपर, नथिंग एल्स। चलिए अगली खबर के लिए अब हम चलते हैं दिल्ली के Central Council for Research in Ayurvedic Sciences, CCRAS। CCRAS कहाँ हेडक्वार्टर्ड है? नई दिल्ली में हेडक्वार्टर्ड है। किसके अंडर में आता है? आयुष के अंडर में आता है। सो CCRAS ने लॉन्च किया है PRAGATI-2024। क्या लॉन्च किया है? PRAGATI-2024। और क्यों? ताकि आयुर्वेद की फील्ड के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो सके, इंडस्ट्री साथ में आए और, अ, आयुर्वेदा की फील्ड के अंदर और आर एन डी कर सके। So Central Council for Research in Ayurvedic Sciences that is CCRAS ने लॉन्च किया है PRAGATI-2024। इसका फुल फॉर्म है PRAGATI-2024 का, pharma research in Ayurvigyan and techno innovation. ठीक है, सो आयुर्वेद की जो नॉलेज है और जो भी टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन आयुर्वेद में लाया जा सकता है, फार्मास्यूटिकल की, अ, फील्ड के अंदर इससे रिलेटेड रिसर्च की जा सकती है, उस सबको बढ़ावा देने के लिए PRAGATI-2024 लाया गया है। CCRAS एक ऑटोनॉमस बॉडी है, यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंडर में आती है। क्लियर? चलिए अब आगे बढ़े उससे पहले जितने नए बच्चे देख रहे होंगे उनके दिमाग में शायद एक डाउट आ रहा होगा कि क्या हम नोट्स बनाएँ या फिर हमें कहीं से पीडीएफ मिल जाएगा। सो आपको डेली सीए के पीडीएफ अवेलेबल करवाए जाते हैं parcham के टेलीग्राम चैनल पे और ऐप पे, फ्री मटेरियल सेक्शन में, इंग्लिश अलग और हिंदी अलग, वो आप एक्सेस कर सकते हो। बाकी कोई भी अगर आपको पीडीएफ चाहिए, जो भी कुछ यूट्यूब पे पढ़ाया जा रहा है उनसे रिलेटेड, या मंथली मैगजीन चाहिए या फिर सवाल ई बुक चाहिए जिसमें एमसीक्यू आ जाते हैं पूरे करंट अफेयर के विद एक्सप्लेनेशन एटसेट्रा, तो आप Parcham classes dot in check करो, वहाँ पे आपको फोल्डर्स मिल जाएँगे। ये वेबसाइट है, राइट। कोई कोर्सेज या सब्सक्रिप्शन लेने हैं तो उनके लिए आप parcham ऐप चेकआउट कर सकते हो, आईओएस पे भी है, उसके लिए लिंक आपको जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक हैं वो, अ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएँगे। टाइटल पे क्लिक करो, मोर पे क्लिक करो। और कभी भी अगर ऑर्गेनाइजेशन कोड पूछता है, जैसे आप वेब लॉगिन करते हो या आईओएस लॉगिन करते हो, तो parcham का ऑर्गेनाइजेशन कोड है क्लिज, के एल आई जेड जेड। ज़्यादा जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर है, parcham ऐप चैट है, uh, be free to contact on these days, this working hours. और अगर कुछ भी परचेज किया है और फिर प्रॉब्लम आ रही है, कोई ट्रबल आ रहा है, प्लीज मेक अ नोट कि आपको मेल करना है। मेल पे आपको बेस्ट रेजोल्यूशन मिलेगा, Parcham classes zero six at Gmail dot com, यहाँ आप मेल करोगे, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं इंटरनेशनल डोमेन में। इंटरनेशनल डोमेन से काफी सारी न्यूज आज हमको देखनी है। सबसे पहला लिथुएनिया से खबर आ रही है। यूरोप के अंदर लिथुएनिया एक कंट्री है और लिथुएनिया में प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हुए और उसके अंदर जीत करके कौन सामने आए हैं, जो अभी के सिटिंग प्रेसिडेंट या एक्टिंग प्रेसिडेंट जिनको हम बोलते हैं, सिटिंग प्रेसिडेंट जो थे Gitanas Nausėda, Gitanas Nausėda जो हैं वो जीत करके लिथुएनिया के प्रेसिडेंट बन गए हैं for a second five year term. Okay, Lithuania क्या कहाँ है? ये यूरोप का हिस्सा आपको दिख रहा है, this is Lithuania. Okay, Belarus के ऊपर वाले साइड में। सो लिथुआनिया के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? Gitanas Nausėda, Gitanas Nausėda, right. Gita आपकी लाइफ को लिट कर देती है, आपके ज्ञान, आपकी लाइफ को ज्ञान से लिट कर देती है, ऐसा कुछ करके एसोसिएशन गीतानास लिथुआनिया का आप बना सकते हो। कैपिटल है विल्नियस, करेंसी यहाँ पे यूरो चलती है। अगली खबर, नेपाल नहीं मानेगा। नेपाल से पता नहीं कितने लोग माउंट एवरेस्ट चढ़ रहे हैं और अभी, अ, आई थिंक दो दिन पहले ही मैंने रील भी शेयर की थी इंस्टा पे, जहां हमने देखा दैट क्यू लगा हुआ है माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने के लिए, लंबी कतार लगी हुई है लोगों की। जैसे हम मॉल्स में, सिनेमा घरों में, हॉस्पिटल्स में, रेस्टोरेंट्स में कतारें लगाते हैं, अ, क्यू लगाते हैं, इसी तरह से माउंट एवरेस्ट पे क्यू लगा हुआ है चढ़ने के लिए। एंड इकोलॉजिकली सेंसिटिव इकोजोन्स हुए हैं ये सारे, और इनके ऊपर अगर इतनी भीड़ परमिट की जा रही है सो ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है अथॉरिटीज़ के ऊपर। एनी which ways हम इनके अचीवमेंट को डाउनसाइज नहीं करते हैं, ये हम पढ़ते हैं क्या न्यूज़ है। नेपाली वुमन है एक, कौन है अभी I tell you the name, और उन्होंने माउंट एवरेस्ट एक सीजन में तीन बार चढ़ लिया है और पूरी विश्व की अकेली ऐसी महिला बन गई हैं जिन्होंने ये किया है। नेपाल की Purnima Shrestha, Purnima Shrestha. Okay, so Purnima Shrestha from Nepal. Rita Kami Sherpa ji तो जाने माने थे ही, हम पढ़ चुके हैं ना, थर्टी टाइम्स माउंट एवरेस्ट चढ़ चुके हैं, लेकिन अब फीमेल के अंदर भी three times in a single season, वो भी तेरह दिनों में, within thirteen days she has climbed Mount Everest thrice. Purnima Shrestha कहाँ से बिलोंग करती है? नेपाल से बिलोंग करती है। ओवरऑल कितनी बार माउंट एवरेस्ट चढ़ चुकी हैं? चार बार चढ़ चुकी हैं। इससे पहले ट्वेंटी एटीन में सबसे पहले इन्होंने सबमिट किया था। ठीक है, चलिए। और, अ, she is a mountaineer from Nepal और फोटो जर्नलिस्ट भी हैं, तो इतने सारे लोग जा रहे हैं तो उनकी फोटो खींचने जाती होंगी, quite a probability. Next news पे चलेंगे, इंपॉर्टेंट है WHO से रिलेटेड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का seventy seventh world health assembly Geneva Switzerland में चल रही है। पहले ये समझो, फिर लिंक करके समझाऊंगी। So seventy seventh world health assembly कहाँ हो रही है, कहाँ हुई? सो जेनेवा स्विट्जरलैंड में ट्वेंटी सेवेंथ मई से फर्स्ट ऑफ जून तक ये चल रही है। थीम क्या है? थीम है all for health, health for all. World health organisation की ये इस, अ, असेंबली की थीम है all for health, health for all. और इसी की जब शुरुआत हुई इस असेंबली की, तो यूनाइट, अ, WHO ने लॉन्च किया इन्वेस्टमेंट राउंड, ताकि जो भी कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, वॉलंटरी, अ, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, पैसे देना चाहते हैं WHO को, वो इन्वेस्टमेंट कर सके। और कितना रेज करना चाह रहा है WHO? Seven billion US dollar.
ठीक है, तो WHO को फंडिंग मिलती है, इन्वेस्टमेंट्स मिलते हैं और उसके बेसिस पे ही फिर वो आगे एड्स प्रोवाइड करता है। सो इस बार WHO ने इन्वेस्टमेंट राउंड लॉन्च किया है seven billion US dollar raise करने के लिए, ताकि ग्लोबल चैलेंजेस अलग-अलग तरह के जो आते रहते हैं उनके अंदर फंडिंग दे सके, राइट। लेकिन ये हेडलाइन ना होकर के मेन बात आपको ये समझनी है कि सेवेंटी सेवेंथ वर्ल्ड हेल्थ असेंबली कहाँ हुई, जहाँ WHO का हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और उसकी थीम क्या रही, all for health and health for all. Clear? चलो अब, अ, WHO की जो हमने कहा वर्ल्ड हेल्थ असेंबली, तो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली क्या है, इसकी डिसीजन मेकिंग बॉडी है। वर्ल्ड हेल्थ असेंबली ही फंड वगैरह रेज करती है, वही डिसीजंस लेती है कहाँ किसको कैसे फंडिंग करनी है। तो WHO की डिसीजन मेकिंग बॉडी है, जो जितने भी WHO member states हैं यानी कंट्रीज हैं वो उसकी मीटिंग को अटेंड करते हैं, ओके, और वही कॉन्ट्रीब्यूशंस देते हैं। चीफ कौन है WHO के, हेड कौन है, Tedros Adhanom Ghebreyesus. And, uh, WHO 1948 में एग्जिस्टेंस में आई थी, 194 मेंबर्स हैं, जिनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर्ड है। और ये एक, अ, बॉडी है जो कि यूनाइटेड नेशंस के साथ मिलकर के काम करती है, स्पेशलाइज एजेंसी है। चलिए अगली जो खबर आ रही है वो ग्लोबल लैंड आउटलुक रिपोर्ट से रिलेटेड है। ओके, सो, अ, यूनाइटेड नेशंस की तरफ से एक रिपोर्ट आई, किससे रिलेटेड, Rangelands एंड पैस्टोरलिस्ट्स, यानी कि जो हम चरवाह, चरागाह बोलते हैं, है ना, जहाँ पे मवेशियों को, जानवरों को चरवाया जाता है, वहाँ पे ग्रासेस वगैरह होती हैं। सो ये जो Rangelands हैं इनमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट, इनकी क्वालिटी में या इनके एरिया में काफ़ी ज़्यादा गिरावट दर्ज की गई है। Half of world's rangelands यानी 50% अप्रॉक्सीमेटली आर डिग्रेडेड, यानी उनकी क्वालिटी पहले जैसी नहीं रही, यानी कि उनके ऊपर जो लाइफ स्टॉक डिपेंड करती है, जो मवेशी डिपेंड करते हैं, जो लोग डिपेंड करते हैं, जिनकी जीवन यापन ही, जिनकी, अ, प्राइमरी सोर्स ऑफ अर्निंग ही वो Rangelands हैं, उन पे जानवर चरते हैं, फिर वो दूध, दही, मक्खन या फिर, अ, मीट देते हैं। This is how things proceed, right. अ, तो उनकी जो क्वालिटी है वो 50% तक डिग्रेड हो गई है। और ये रिपोर्ट किसने इशू की है, UNCCD, यानी कि United Nations Convention on Combating Desertification की तरफ से ये रिपोर्ट सामने आई है। Half of world's rangelands are degraded, और जो लोग उन पे डिपेंडेंट हैं अब उनको सस्टेन करे रहने के लिए इंटरवेंशन की जरूरत है, यानी पार्टीज को बीच में आना चाहिए इन Rangelands को बचाने के लिए, वरना काफी सारी पॉपुलेशन जो उन पे डिपेंड करती है वो सफर करेगी। ठीक है, अब रेंज लैंड होते क्या हैं, वैसे हमने देख लिया, हम तो नॉर्मल भाषा में चर-, चरागाह बोलते हैं इनको, है ना। नेचुरल या semi natural ecosystems that are grazed by livestock और वाइल्ड एनिमल्स। ऐसे एरियाज जहाँ पे हमारे जो मवेशी हैं, जो जानवर हैं, वो चरते हैं, right, they are grazing those lands. वो हमारे पालतू भी हो सकते हैं या फिर वाइल्ड एनिमल्स हो सकते हैं, तो ग्रास लैंड्स हो गए, अ, फॉरेस्ट एरियाज हो गए जहाँ पे एनिमल्स डिपेंडेंट हैं। सो, ऐसी वेजिटेशन जिसमें ग्रासेस, श्रब्स, बुशेस आती हैं, ओपन फॉरेस्ट होते हैं, एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम्स भी होते हैं जहाँ पे एग्रीकल्चर भी चल रहा है, फॉरेस्ट पेड़ वगैरह भी हैं आसपास, तो ऐसे सिस्टम्स को सबको रेंज लैंड में काउंट किया गया है। 50% तक इनकी क्वालिटी में गिरावट आई है। क्लियर हो गया यहाँ तक। अब थोड़ी सिग्निफिकेंस देखते हैं Rangelands की कि Rangelands इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि देखिए अराउंड 80 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर धरती का जो टेरेस्ट्रियल सरफेस है, पानी वाला हिस्सा हटा दो, जमीन का जो हिस्सा है यानी कि करीब आधा हिस्सा अर्थ का, वो रेंज लैंड से घिरा हुआ है, ऐसे लैंड से घिरा हुआ है जो कि इस टाइप की वेजिटेशन देते हैं जिनके ऊपर एनिमल्स डिपेंड कर रहे हैं। ये कार्बन सिंक की तरह वर्क करता है, जो भी कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही है वो सिंक करने का यानी उसको एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं ये range land. More carbon from free atmosphere जो होता है उसको एब्जॉर्ब करते हैं। उसके अलावा फ्रेश वाटर का सोर्स हाउस है, क्योंकि ये मिट्टी को बांधे रखते हैं, यहाँ पे पानी जो है वो रुकता है, ओके, और डेजर्टिफिकेशन को भी रोकते हैं। अगर ये Rangelands नहीं होंगे, वेजिटेशन नहीं होगी तो सारी मिट्टी उड़ जाएगी या बह जाएगी। वाटर रोकते हैं, डेजर्टिफिकेशन रोकते हैं, कार्बन सिंकिंग का काम करते हैं। So they are very important. Apart from this of course food security और लाइवलीहुड को तो मेंटेन कर ही रहे हैं, राइट। अगर हम रेंजलैंड कितना फूड प्रोड्यूस करते हैं देखें तो 16% ग्लोबल फूड जो प्रोड्यूस हो रहा है, 16% पूरी दुनिया में जितना भी खाना पैदा होता है वो रेंजलैंड में 16% कंट्रीब्यूशन है, और करीब 70% डोमेस्टिकेटेड हर्बीवोर्स को फीड करते हैं, यानी हम जो पालते हैं मवेशी, जो घास वगैरह है, पेड़ पौधे खाते हैं, 70% इन रेंज लैंड पे डिपेंड कर रहे हैं, उन पे हम डिपेंड कर रहे हैं, और 16% क्रॉप प्रोडक्शन या फूड प्रोडक्शन इनके ऊपर टिका हुआ है। तो अगर इनकी क्वालिटी खराब होती है तो ये सारी चीजें अफेक्ट होंगी, राइट। इंडिया की अगर हम बात करें तो करीब 1.21 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर जो एरिया है, थार से लेकर के आप हिमालयन मेडोज, हिमालय के नीचे वाले जो पूरे प्लेन एरियाज हैं वहां तक देखोगे तो ये रेंज लैंड्स हैं, राइट। और 50% करीब डिग्रेड या साइलेंट डिमाइज, धीरे धीरे मरता जा रहा है ये रेंज लैंड, अपनी वेजिटेशन लूज करता जा रहा है। क्या कारण हो सकते हैं? Of course we all know सबसे बड़ा कारण है climate change, right. Climate change हो रहा है, unsustainable land and livestock management practices भी हो रही हैं, आप लाइव स्टॉक ढंग से मैनेज नहीं कर रहे हो, ओवर ग्रेजिंग एक रीजन हो सकता है, राइट। क्लाइमेट चेंज बहुत बड़ा है, बायोडाइवर्सिटी लॉस हो रहा है, वो एक बड़ा कारण हो सकता है। दूसरा कि जब विवादित जमीनें होती हैं ना, ये मेरे अंडर में आ रहा है या आपके अंडर में आ रहा है, तो कोई मैनेज नहीं कर रहा होता विवादित जमीनों को, और इसलिए उनका रखरखाव नहीं होता, धीरे धीरे वो अपनी क्वालिटी लूज कर जाते हैं। So these are some of the prominent reasons जिनकी वजह से these range lands are losing their quality. Clear है रिपोर्ट के सारे मेजर पॉइंट्स? या चलो आगे बढ़ेंगे। अगली जो खबर आ रही है वो रशिया और तालिबान के बढ़ती हुई नजदीकियों से आ रही है। रशिया ने आ, कदम उठा रखे हैं और बहुत जल्दी हो सकता है कि वो तालिबान को अपनी टेररिस्ट लिस्ट से रिमूव कर दें।
ओवर एक डेकेड से भी अराउंड ये तालिबान जो है वो टेरर टेररिस्ट लिस्ट के अंदर था रशिया के, और अब रशिया तालिबान को टेररिस्ट लिस्ट से हटाने की बात कर रहा है, यानी इन दोनों के जो टाइज हैं रशिया और अफगानिस्तान के वो स्ट्रांग होते दिख रहे हैं, right. Russia to remove Taliban from terrorist, और जो भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनकी लिस्ट के अंदर तालिबान का नाम था। तालिबान ने अफगानिस्तान को टेक ओवर कर लिया वापस, तीन साल हो चुके हैं इस चीज़ को, और अब जो मॉस्को है वो स्ट्रॉन्ग रिलेशंस फॉस्टर कर रहा है तालिबान के साथ में, और ऐसा नहीं है अभी कर रहा है, बहुत समय से है तालिबान के और रशिया के या मॉस्को के strong relation. Moscow is the capital of Russia. Afghanistan और तालिबान से स्ट्रॉन्ग रिलेशन रशिया बनाए हुए है, जबकि वर्ल्ड वाइड इसके ऊपर सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं इस चीज़ को लेकर के, यानी काफ़ी तरह की पेनल्टीज इसको दी जा रही हैं, लेकिन फिर भी रशिया चल रहा है। At the same time Kazakhstan जो है उसने तालिबान को रिसेंटली अपनी टेररिस्ट लिस्ट से बाहर किया है। सो कजाकिस्तान अफगानिस्तान के रिलेशंस, रशिया अफगानिस्तान के रिलेशन दोनों are moving towards the stronger end. ठीक है, चलिए अब ये तो था रशिया की तरफ से बढ़ते हुए कुछ कदम। नाउ अगली न्यूज आ रही है नेटो से। सिक्स नेटो ऑर्गन कंट्रीज हैं। NATO is North Atlantic Treaty Organization organisation जो कि मेजरली यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के देशों ने मिलकर के एक पॉलिटिकल और मिलिट्री अलायंस बना रखा है। पहले यूएसएसआर सोवियत यूनियन को आगे बढ़ने देने से रोकने के लिए बनाया गया था आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू, और अभी मेजरली एंटी रशिया पॉलिसी पे ये वर्क करता है। सो, छह नेटो स्टेट्स हैं या कंट्रीज हैं जिन्होंने कहा है कि हम बहुत जल्दी एक Drone wall बनाएंगे अपने उन बॉर्डर्स पे जो रशिया से लगते हुए हैं, ताकि रशिया के अटैक्स और हमारे बॉर्डर्स को सिक्योर किया जा सके। तो drone wall six NATO states plan कर रहे हैं, ये न्यूज है। आगे बात समझ में। Drone wall against Russia, six NATO countries announce border security या डिफेंस प्लान। कौन से सिक्स कंट्रीज हैं अभी मैप पे भी देखेंगे। लिथुएनिया, लिथुएनिया वही जहां पे नए प्रेसिडेंट प्रेसिडेंशियल इलेक्शन अभी हुए, लातविया, एस्टोनिया, पोलैंड, फिनलैंड और नॉर्वे। राइट, एक Drone wall बनाने की बात कर रहे हैं जहां जो कि नॉर्वे से लेके पोलैंड तक स्ट्रेच होगी, ताकि ड्रोन्स और बाकी टेक्नोलॉजीज का यूज करके रशिया को रोका जा सके। So right from here, right, यहाँ से लेकर के और ये पूरा आपका नॉर्वे हो गया, देन उसके बाद ये फिनलैंड हो गया, ये एस्टोनिया, लातविया, लिथुएनिया, पोलैंड, ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पे Drone wall बनाने की बात की जा रही है। ठीक है, आगे बात समझ में, न्यूज इतनी ही है। नाउ नेटो की बात कर लेते हैं क्योंकि नेटो का मेंशन आया। नेटो जो कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, फोर्थ अप्रैल 1949 को एस्टैब्लिश की जाती है। मेन पर्पस क्या है? मेन पर्पस है एक्सपेंशन रोकना सोवियत यूनियन का, जिसका पार्ट रशिया भी था, वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूरोप वाले पूरे एरिया के अंदर। और कौन सी ट्रीटी के साइनिंग से ये नेटो एग्जिस्टेंस में आया? This is an important point. North Atlantic Treaty sign हुई वॉशिंगटन डीसी में, तो इसको वॉशिंगटन डीसी ट्रीटी भी कहा जाता है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी भी कहा जाता है। बारह फाउंडिंग मेंबर्स थे यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के, जिन्होंने इस ट्रीटी की शुरुआत और नेटो की शुरुआत की थी। आज की हम बात करें तो 32 मेंबर नेशंस आर देयर और सबसे रिसेंट मोस्ट एडिशन 2024 में हमने न्यूज़ में पढ़ा था स्वीडन। स्वीडन सबसे नया मेंबर बन गया है, उससे पहले फिनलैंड 2023 में ज्वाइन हुआ था। ऑलराइट, चलिए अब अगली जो खबर आ रही है वो स्पेस डोमेन से आ रही है और हम चलते हैं नासा, अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा। नासा ने अभी हाल ही में एक सैटेलाइट लॉन्च की है, क्यूब सैटेलाइट है, छोटे से डब्बे जितनी सैटेलाइट होती है और ऐसी दो सैटेलाइट उसको लॉन्च करनी है, ट्विन सैटेलाइट्स हैं उनमें से एक लॉन्च कर चुका है। क्लाइमेट स्टडी से रिलेटेड ये सैटेलाइट है। कहाँ का क्लाइमेट स्टडी करेगी ये? पोल्स का, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, जो हमारे आर्कटिक एंटार्क्टिक रीजन्स हैं। So twin climate satellite on polar journey निकल चुकी है और इन सैटेलाइट का नाम क्या है जो अभी लॉन्च की गई है सैटेलाइट, उसका नाम है PREFIRE. PREFIRE. सो हमारे जो पोलर एरियाज होते हैं, ये हमारा ग्लोब है, ग्लोब पे नॉर्थ और साउथ पोल और यहाँ पे होती है बर्फ, ग्लेशियर्स हैं, आइस है पूरा, राइट। आइस जो है वो इनकमिंग सोलर रेडिएशन को, जो सन से धूप और गर्मी आ रही है, उसको रेडिएट बैक यानी रिफ्लेक्ट करने में बहुत अच्छी भूमिका निभाती है और फार आईआर के फॉर्म में इसको वापस रेडिएट बैक करती है। लेकिन कितने रेडिएशन हो रहे हैं और इन सब की स्टडी प्रॉपर नहीं हो रखी है और उसी के लिए सैटेलाइट भेजी जा रही है। छोटी सी सैटेलाइट है पर बहुत काम करेंगी और आईआर स्पेक्ट्रोमीटर एक तरह से इसके अंदर लगाए गए हैं जो कि एग्जैक्टली गेज कर सकते हैं कि कितना रिफ्लेक्ट कर रहे हैं ये पोलर आइस कैप्स और उनकी वजह से कितना क्लाइमेट चेंज पे असर आ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग का कितना असर आ रहा है या जितना वो रेडिएशन कर रहे हैं उसका ग्लोबल वार्मिंग पे कितना असर आएगा, धरती का ओवरऑल तापमान कितना बढ़ेगा, कित कब तक बढ़ेगा, ये सारी स्टडीज में ये सैटेलाइट हेल्प करने वाली है। So NASA launches satellite PREFIRE to study earth's poles, poles को स्टडी करने के लिए, ठीक है। सो पेयर लॉन्च करना है, उसमें से पहले ही सैटेलाइट क्लाइमेट से related to study heat emission at earth's poles. Poles कितनी हीट एमिट कर देते हैं, अर्थ का हीट बजट होता है ना, कितनी सोलर इंसोलेशंस आए, कितने रेडिएट बैक हो गए, कितने ट्रैप हो गए हमारे एटमॉस्फेयर में, वाटर वेपर, क्लाउड्स वगैरह ये सब ट्रैप करते हैं और अल्टीमेटली कितनी हीटिंग हुई, तो इसको सोलर बजट कहते हैं, राइट। उसमें पोल्स का क्या रोल है। सो, ये लिफ्ट ऑफ किया गया न्यूजीलैंड से, ये जो सैटेलाइट है ये रॉकेट लैब के इलेक्ट्रॉन रॉकेट पे न्यूजीलैंड से लिफ्ट ऑफ की गई। PREFIRE का फुल एक्सटेंडेड वर्जन क्या है? Polar radiant energy in far infrared experiment. Okay, so कितनी एनर्जी रिलीज की जा रही है उसके लिए दो शू बॉक्स साइज की क्यूब सैटेलाइट्स लॉन्च की जाएंगी, पहली हो चुकी है। So how much heat Arctic and Antarctica radiate into space, उसको स्टडी करने के लिए सैटेलाइट है और ये हमारे अर्थ के हीट बैलेंस को और बेटर समझाने में हेल्प करेगी। हम प्रिडिक्ट कर पाएंगे कैसी हमारी आइस सी वेदर चेंज होंगे, ग्लोबल वार्मिंग जो हो रही है तो कितना इंसुलेशन बढ़ रहा है या कितना रेडिएट हो रहा है, उससे हमारी पूरे आइस कब तक मेल्ट होगी, ग्लोबल वार्मिंग होगी तो कब तक कितनी होगी, ये सारी स्टडी में हेल्प होने वाली है। क्लियर?
लास्टली हम चलते हैं स्पोर्ट्स सेक्शन की तरफ और फिर एक ओबिचुअरी भी हम डिस्कस करेंगे। सो स्पोर्ट्स में फॉर्मूला वन रेसिंग से आ रही है न्यूज और मोनाको ग्रैंड प्री हुआ और इसमें कौन जीते हैं? Charles Leclerc has been the winner. So Charles Leclerc Monaco को ही बिलोंग करते हैं और मोनाको का ही एक खिलाड़ी एफ वन का जो मोनाको ग्रैंड प्री जीता है, ऐसा बहुत सालों बाद हुआ है, तो हिस्टोरिक विन मानी जा रही है। 1931 के बाद अब ऐसा हुआ है। So Charles Leclerc marks history with Monaco Grand Prix triumph. Triumph यानी जीत। और ये मोनाको में ही बॉर्न है एफ वन ड्राइवर और ये फरारी को रिप्रेजेंट करते हैं। हिस्टोरिकल क्यों मनाया गया है, माना गया है बिकॉज ये फर्स्ट मोनेगैस्क, मोनेगैस्क किसे कहते हैं? Person who is born in Monaco. Okay, so पहले मोनेगैस्क ड्राइवर हैं जिन्होंने अपने ही होम रेस में जीत हासिल की है 1931 के बाद। अब उस समय सबसे पहले खिलाड़ी लुइस चिरॉन बने थे। ठीक है, सो मोनाको ग्रैंड प्री 2024 किसने जीती है? चार्ल्स लेक्लेर्क ने जीती है। देन एक खबर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन्स के स्कोर से आ रही है या जो रिकॉर्ड्स बनते हैं उससे आ रही है कि इंग्लैंड के पहले खिलाड़ी जिन्होंने 3000 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन्स पूरे कर लिए, that is Jos Buttler. Jos Buttler. So first England player, cricket player to complete 3000 T twenty international runs कौन बन गए हैं? जो बटलर बन गए। बस इतना याद रखना है। बाकी highest run T twenty international cricket में किसने बना रखे हैं? विराट कोहली ने बना रखे हैं, over 4000 runs. Clear? And this is the sad demise, जो आज की आखिरी खबर है। इसके बाद हम काफी सारे रिवीजन क्वेश्चन लेने वाले हैं आज की न्यूज से भी और प्रीवियस डेज की न्यूज से भी। So veteran Pakistani actor Talat Hussain, he has passed away. So Talat Hussain जिनका हाल ही में निधन हो गया, कौन सी फील्ड से जुड़े हुए थे? एक्टिंग की फील्ड से जुड़े हुए थे। कौन सी कंट्री से? पाकिस्तान से। बस इतना ध्यान रखना है। रेडियो, टीवी, थिएटर, सिनेमा, इन सब में एक्टिंग कर चुके Talat Hussain is no more. चलिए, so this was all about today's session. जो भी पढ़ाया समझ में आ गया? आ गया तो डू लेट मी नो, किसी भी तरीके से बता दीजिए, कमेंट में लिख दीजिए, थम्स अप दे दीजिए, what ever, but make sure कि आप मुझसे कम्युनिकेशन में रहें, right? I do not want any likes और शेयर्स और something like that, but I want your communication. उसको कम्युनिकेट करने का आप कोई भी जरिया ले सकते हो, आप कमेंट कर सकते हो, आप थम्स अप दे सकते हो, शेयर से तो आपका कम्युनिकेशन मेरे तक नहीं पहुंचेगा, लेकिन बाकी बच्चों तक जरूर इन्फॉर्मेशन पहुंच जाएगी कि हाँ ठीक है, these classes are going on. So if you are finding these sessions useful, do spread the word, because जो मेहनत हो रही है मैक्सिमम बच्चों तक पहुंचेगी, एक हेल्दी कॉम्पिटिशन की शुरुआत होगी और तब आपको भी कम्पीट करने में मजा आएगा। चलो एनीवेज, रिविजन क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। पहला question on your way, keep on answering now. Live chat में हो तो आंसर करना शुरू कीजिएगा। बाकी बच्चे सारे आंसर चाहो तो कमेंट सेक्शन में एक साथ लिख सकते हो, नहीं तो जैसे भी आप कंफर्टेबल फील करो। Who became the first Mon Monegasque Monegasque driver to win his home race since Louis Chiron in 1931? ये तो अभी जस्ट पढ़ा है तो आंसर कर पाओगे। किसने जीती है मोनाको एफ वन 2024?
Charles Leclerc. Okay. Who became the first woman in the world to climb Mount Everest 3 times in the same season? Same season में 3 बार क्लाइंब करने वाली within 30 days that too पहली महिला कौन बन गई है माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाली? And the answer will be Purnima Shrestha. She is from Nepal. What is the theme for this year's International Day of UN Peacekeepers? UN Peacekeepers 2024 International Day जो ऑब्जर्व किया जा रहा है आज, उसकी थीम क्या है? क्या थीम थी? फिट फॉर द फ्यूचर से रिलेटेड थी। So fit for the future, building better together. B will be the right answer. Which organization has Indian Army collaborated with for hydrogen fuel cell bus technology demonstration trials? Hydrogen fuel cell bus technology के डेमोन्स्ट्रेशन के ट्रायल्स के लिए कौन सी कंपनी के साथ इंडियन आर्मी ने कोलैबोरेट किया है या एमओयू साइन किया है? And the answer will be Indian Oil Corporation Limited, IOCL। अधिकतर बार ना कुछ बच्चे ओएनजीसी और IOCL में कंफ्यूज होते हैं, पर दिस इज IOCL। चलो, ये तो आज के हो गए क्वेश्चंस। प्रीवियस 2-3 दिनों में जो भी हमने पढ़ा है उसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। Who scripted history by clinching India's first ever gold medal in gymnastics at Asian Championship in Tashkent, Uzbekistan? Tashkent, Uzbekistan के अंदर जिम्नास्टिक्स की फील्ड में पहली बार एक इंडियन वुमेन गोल्ड लेकर के आई हैं। And what's her name? Her name is Deepa Karmakar. Okay, Dipa Karmakar, uh, vault, women vault के अंदर जिम्नास्टिक्स में गोल्ड लेकर के आई हैं। On which date is World Hunger Day observed? World Hunger Day कब ऑब्जर्व किया जाता है? मैंने आपको याद करवाया था, जब हम 18 के हुए तो म्यूजियम देखने गए थे, जब मैं 28 की हुई तो मेरी हंगर खाने से ज्यादा कमाने पे शिफ्ट हो गई, right? Remember, so May 28 will be the right answer. Who became the first Indian to win Un Certain Regard Prize for Best Actress at Cannes Film Festival 2024? Cannes Film Festival 2024 में या ओवरऑल अभी तक first woman to win Un Certain Regard Prize for Best Actress कौन बनी? कौन बनी? अनुसुईया सेन गुप्ता। कौन सी फिल्म के लिए? कौन सी film? The Shameless. Okay. Which player won purple cap for taking most wickets in IPL? Purple cap क्यों दी जाती है आईपीएल के अंदर? सबसे ज्यादा विकेट्स लेने के लिए। और किसको मिली? हर्षल पटेल को मिली है। कौन सी टीम से बिलोंग करते हैं भाई? टीम? और ये भी मुझे बता दीजिए आईपीएल के अंदर 2024 में विनर कौन रहा? आज मैंने क्वेश्चन नहीं पूछे ना आपसे। <laughs> What is wrong with me, मैं क्वेश्चंस पूछना भूल जाती हूँ। विनर कौन रहा और फर्स्ट रनर अप कौन रहा, यानी कौन जीता आईपीएल 2024 और किसको हराया, जल्दी से लिखेंगे। और, uh, पर्पल कैप मैंने आपको बता दिया हर्षल पटेल, और ऑरेंज कैप आप मुझे बता दो किसने जीती है।
Then this is your question of the day. What is the primary objective of NASA's PREFIRE mission? NASA के PREFIRE mission जो क्यूब सैटेलाइट लॉन्च की गई है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? चारों पढ़ना और मुझे जवाब में ए बी सी डी बताइएगा। और जाते जाते बड़ा दिख रहा है, बड़ा इंटरेस्टिंग सा एक थॉट है। देखो थॉट्स ना घुमा फिरा के दुनिया में चंद ही थॉट्स हैं, आप किस तरह से प्रेजेंट करते हो उस पर डिपेंड करता है कि वो आपको स्ट्राइक करेगा या नहीं करेगा। और ये प्रेजेंटेशन का तरीका मुझे अच्छा लगा, इसलिए I am sharing it with you. Can't clean up the whole room, clean a corner of it, क्योंकि ये सब मेरे से बहुत रिलेटेबल है। कई बार ऐसा होता है रूम पूरा अस्त व्यस्त पड़ा है because I have a young daughter, right, she just tosses everything here and there. So मैं पूरे दिन के काम के बाद थक के जब रूम में लौटती हूँ और मुझे लगता है मुझे क्लीन रूम मिल जाए, ऐसा नहीं हो पाता। और मेरी श्रद्धा अगर नहीं होती, I can not clean the whole room, I will be cleaning one corner and that usually is my bed, right. So if you can't clean the whole corner, clean, uh, clean the whole room, clean a corner. Can't do all the dishes, do a dish. ये मुझे तो कई बार नहीं करना पड़ता, मेड आ जाती हैं, दीदी काम कर देती हैं, लेकिन कहने का मतलब क्या, अगर आप सारा काम डिशेस नहीं कर पा रहे हो, नहीं हालत है, ठीक है, काम काम के बर्तन निकाल लो, जो जो काम के हैं वो क्लीन कर लो। Can't get in the shower, wash your face. नहीं है आपकी हालत, तबीयत नहीं ठीक लग रही है आपको या श्रद्धा नहीं हो रही है, मुंह धो लो, हाथ मुंह धो लो, कोई बात नहीं, नहीं नहा पा रहे हो। Always look for things you can do, पर ये कभी नहीं होना चाहिए कि हम कुछ नहीं कर रहे, कि करेंगे तो पूरा करेंगे या बिल्कुल नहीं करेंगे। रिलेटेबल लग रहा है? या तो हम एकदम शिद्दत से पढ़ेंगे, जमीन आसमान आज तो एक कर दिया हमने, या हमने किताब ही हाथ नहीं लगाई, या तो हम बिल्कुल झांसी की रानी बन के पूरे घर को साफ करेंगे, या हम बिल्कुल कुछ नहीं करेंगे। So try and not be on the extremes. जब आप अच्छे से नहीं कर पाते कोई चीज, थोड़ा कर लीजिए, पर वो थोड़ा तो कीजिए। Because why? With your energy and focus you do have. Little wins, little wins pave the way for bigger wins. 1% beats 0%. ऐसा नहीं होता कि आप वन फाइन डे या वंस अ ब्लू मून आप एकदम शिद्दत से काम कर लो या पढ़ लो और बाकी दिन आपने बिल्कुल 0% पे छोड़ रखे हैं, या आज आपकी, आपका मन नहीं हो रहा, आपकी बॉडी अलाउ नहीं कर रही, आपकी तबीयत अलाउ नहीं कर रही, आपका शेड्यूल अलाउ नहीं कर रहा, मेहमान आ रखे हैं, बिजली नहीं आ रखी है, भूख लग रही है इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं, तो भी अपना 1% ही सही देने की कोशिश किया करो। Because this is my experience. जिस दिन मुझे लगता है मैं रात में I am not in the position to study, या मॉर्निंग में मेरा मन नहीं कर रहा है, दिन भर मेरा काम करने का मन नहीं कर रहा है, तो व्हाट आई डू इज मैं वो काम कर लेती हूँ जो बहुत एनर्जी नहीं मांगते। बिकॉज कल जब मैं एक्चुअली पीपीटी बनाने बैठूंगी, कल जब मैं एक्चुअली स्टडी करने बैठूंगी, वो थोड़ा किया हुआ काम भी मुझे सपोर्ट लगेगा, राइट right? तो जब आप अपने बेस्ट नहीं दे सकते हो, try and achieve little, but do that little, because 1% is always better than 0. ठीक है, चलिए on this note I take your leave. कल मिलेंगे same time. Take good care of yourself, bye bye.